Hello everyone and welcome back. हम पढ़ रहे थे सेमेस्टर वन का economics सब्जेक्ट, जो कि new education policy के अकॉर्डिंग हम शुरू किए थे और आज हम इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। हम कुछ बेसिक टॉपिक्स पढ़े हैं अभी तक, जैसे demand क्या होता है, इंडिविजुअल demand, मार्केट demand, और पिछले क्लास में हम एक determinants ऑफ इंडिविजुअल demand का नाम का टॉपिक पढ़े थे, जिसमें हम पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़े थे। आज हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। देखो, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है determinants of market demand. लेकिन इसको शुरू करने से पहले मैं बता दूँ, हम अभी new education policy के अकॉर्डिंग ऑल सब्जेक्ट का प्लेलिस्ट जो कि तुम्हारे सेमेस्टर वन में है, हम सारा प्लेलिस्ट शुरू कर दिए हैं, ठीक है। और उस प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग जो हमारा new education policy का सिलेबस है, अभी जो लेटेस्ट जो आया है उड़ीसा में एप्लीकेबल हो गया है सेमेस्टर वन में, वो हम शुरू किए हैं ऑल फाइव सब्जेक्ट। यूट्यूब में जाकर प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर तुम चेक कर सकते हो और पूरा कंप्लीट प्रिपरेशन तुम हमारे साथ B.com का कर सकते हो। हम सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर सिक्स तक तुम्हारे साथ हैं, ठीक है। साथ में नीचे डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है, जहां पर तुम अपने कॉलेज का नाम मुझे व्हाट्सएप करना, मैं तुम्हें तुम्हारे कॉलेज के ग्रुप में ऐड कर दूंगा। साथ में एक मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक है, उस लिंक को जरूर से जाकर डाउनलोड कर लेना और वहां पर तुम्हें बहुत एक्स्ट्रा कंटेंट्स हम प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। आ जाओ शुरू करते हैं आज का topic, determinants of market demand. हम पिछले क्लास में determinants ऑफ demand पढ़े थे और हम इंडिविजुअल demand के बारे में पढ़े थे। हम इंडिविजुअल demand का पाँच इंपॉर्टेंट determinants पढ़े थे। चलो एक काम करते हैं, एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। तो मैं चलता हूं पिछले क्लास के स्टार्टिंग में, determinants ऑफ इंडिविजुअल demand. क्या सर क्वेश्चन अलग अलग आता है, इंडिविजुअल demand का अलग और मार्केट demand का अलग? यस, ऑब्वियसली क्वेश्चन में स्पेसिफिकली मेंशन होगा what are the determinants of individual demand, what are the determinants of market demand. अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो तुम मानकर चलोगे कि वो इंडिविजुअल demand के बारे में पूछा है। अगर स्पेसिफिकली मेंशन है तब तो ठीक है, अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो तुम मानकर चलना कि वो इंडिविजुअल demand के बारे में ही बात कर रहा है, ठीक है। आ जाओ, पिछले क्लास में हम पाँच पॉइंट पढ़े थे। पहला, price of the commodity. Price increase होगा या डिक्रीज होगा उसके अकॉर्डिंग हमारा demand चेंज होगा, ये हम पढ़े थे। अगर price इंक्रीज होता है तो demand डिक्रीज हो जाता है, price कम होता है तो demand इंक्रीज हो जाता है, ये हम पिछले क्लास में पढ़ लिए थे। उसके बाद price of the related goods. Related goods के अंदर हम दो प्रकार का कमोडिटी पढ़े थे, एक कॉम्प्लीमेंट्री था और दूसरा सब्स्टिट्यूट गुड्स था। सब्स्टिट्यूट गुड्स का मतलब जो एक दूसरे के बदले में यूज होता है, जैसे कि टी एंड कॉफी, और कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब जो एक साथ यूज होता है, जैसे कि टी एंड शुगर। पिछले क्लास में हम इसके बारे में भी पूरा डिटेल में पढ़ लिए थे।
तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम पढ़े थे वो था income of the consumer. Income of the consumer से इसके साथ demand का क्या लेना देना? दो प्रकार का कमोडिटी होता है, एक होता है नॉर्मल गुड्स और दूसरा होता है इंफीरियर गुड्स। नॉर्मल गुड्स के केस में अगर मेरा इनकम इंक्रीज होता है तो demand इंक्रीज होता है, इनकम अगर कम होता है तो demand भी कम हो जाता है। लेकिन इंफीरियर कमोडिटी मतलब पुअर क्वालिटी ऑफ गुड्स, जब मेरा इनकम इंक्रीज होगा तो मैं पुअर क्वालिटी ऑफ गुड्स मतलब इंफीरियर गुड्स का कंजम्पशन को बंद कर दूंगा, उसके जगह मैं नॉर्मल गुड्स कंज्यूम करना शुरू कर दूंगा, तो मेरा demand यहाँ पर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा फॉर इंफीरियर गुड्स। और अगर मेरा इनकम कम हो जाएगा तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंफीरियर क्वालिटी का गुड्स कंज्यूम करूंगा, तो मेरा इसका demand इंक्रीज हो जाएगा। बात समझ में आ गया? ये भी हम पिछले क्लास में पढ़े थे। तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। चौथा में आते हैं, taste and preference of the consumer. अगर प्रोडक्ट टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग है, मार्केट ट्रेंड के अकॉर्डिंग है, अभी मार्केट में चल रहा है, लोग उसे यूज कर रहे हैं, तब तो ये प्रोडक्ट price इंक्रीज हो डिक्रीज हो demand तो इंक्रीज होगा ही होगा। लेकिन अगर आउट ऑफ फैशन हो चुका है, आउट ऑफ ट्रेंड हो चुका है, लोग उससे बोर हो चुके हैं, अब उसको कोई यूज नहीं करता है, तो चाहे तुम कुछ भी करो उसका price चाहे कुछ भी हो उसका demand तो डिक्रीज होगा ही होगा। क्लियर है बात? ये था हमारा पॉइंट नंबर फोर। और आखिरी में पॉइंट नंबर फाइव में हम लोग पढ़े थे हमारा expectation of change in price in future. Future में अगर लगता है किसी कमोडिटी का price, फ्यूचर price इंक्रीज होने वाला है, तो demand क्या हो जाएगा, अभी फिलहाल के लिए, सॉरी इंक्रीज हो जाएगा। अभी फिलहाल के लिए demand क्या हो जाएगा हमारा, फिलहाल के लिए demand इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि अभी हम खरीदना शुरू कर देंगे क्योंकि हमें लगता है कि आने वाले दिनों में price इंक्रीज होने वाला है। और अगर फ्यूचर price डिक्रीज हो जाएगा तो लग रहा है कि फ्यूचर में price कम होने वाला है, तो अभी हमारा demand कम हो जाएगा, हम फ्यूचर में खरीदेंगे जब price ऑलरेडी कम हो गया होगा। क्लियर है? यहां तक हम पिछले क्लास में पढ़े थे। आज हम अभी का क्लास को शुरू करते हैं। अभी का क्लास मतलब आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे determinants of market demand. Market demand के अंदर क्या-क्या पॉइंट्स आते हैं। देखो, इंपॉर्टेंट समझने की बात यह है, मार्केट demand के अंदर हम पढ़ेंगे तीन पॉइंट, एक पॉइंट और नेक्स्ट दो, नेक्स्ट स्लाइड में दो पॉइंट और है, टोटल हम तीन पॉइंट पढ़ने वाले हैं। लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो तुम्हें आठ पॉइंट लिख कर आना है। सर आठ पॉइंट कैसे लिखेंगे, आप हमें तीन पढ़ाओगे हम आठ कैसे लिखेंगे? सुनो ध्यान से, मार्केट demand के अंदर जो पांच पॉइंट हम इंडिविजुअल का पढ़े वो प्लस तीन, टोटल कितना हो गया आठ। तो मार्केट demand का कितना पॉइंट होता है, आठ पॉइंट होता है। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा what are the determinants of market demand, तो तुम आठों पॉइंट लिख कर आओगे, इंडिविजुअल का पांच प्लस मार्केट का तीन। अगर सिर्फ इंडिविजुअल पूछेगा तब तो तुम तीन पॉइंट लिखोगे, ये सॉरी पांच पॉइंट लिखोगे, इंडिविजुअल का जो पांच पॉइंट है। लेकिन अगर मार्केट पूछेगा तो सिर्फ ये तीन मत लिख कर आ जाना, क्योंकि मार्केट में पुराना पांच प्लस अभी का तीन, टोटल आठ पॉइंट इंक्लूडेड होता है। ठीक है, तो हम पांच ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, आज का तीन नया पॉइंट शुरू करते हैं। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट Size and composition of population, population का साइज क्या है और कॉम्पोजिशन क्या है। एक मार्केट है, एग्जांपल देता हूं, ठीक है, ये मार्केट ए है, ये मार्केट बी है, ये दो सिटी है मान लेते हैं, या दो टाउन है, एक बरगढ़ टाउन है जहां से मैं बिलोंग करता हूं और आसपास का एक ले लेते हैं, मान लो संबलपुर टाउन है, ठीक है, दो टाउन है। यहाँ का पॉपुलेशन मान लो टेन लैक्स है और यहाँ का पॉपुलेशन फिफ्टी लैक्स है, है नहीं लेकिन मान लेते हैं फिफ्टी लैक्स है। तुम्हें क्या लगता है गुड्स एंड सर्विसेज का demand कहाँ पर ज्यादा होगा? ऑब्वियसली जहां पर पॉपुलेशन ज्यादा है, ऑब्वियस सा बात है, है ना। तो साइज ऑफ द पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग हमारा demand डिपेंड करता है। अगर पॉपुलेशन का साइज ज्यादा है तो demand भी ज्यादा होगा, तो पॉपुलेशन का साइज कम है तो demand भी कम होगा। बात रहा composition of population, what do you mean by composition of population? Composition of population का मतलब होता है कि हमारा जो पॉपुलेशन है उसमें किस प्रकार के लोग हैं। किस प्रकार के लोग का से मतलब क्या है सर आपका, अच्छे लोग हैं बुरे लोग हैं? नहीं नहीं, ऐसा नहीं। मान लो ये एक एरिया है जहां पर सौ लोग रहते हैं, ये एक पर्टिकुलर एरिया है जहां पर सौ लोग रहते हैं, ये एक मान लो एक कोई मोहल्ला है या कोई मान लो एक छोटा सा गांव है जहां पर सौ ही लोग रहते हैं। और ये जो सौ लोग हैं इसमें से पचास लोग अबव सेवेंटी ईयर्स के, थर्टी लोग बिलो टेन ईयर्स हैं और बीस ही लोग ऐसे हैं जो टेन ईयर्स टू सेवेंटी ईयर्स के हैं। तुम्हें क्या लगता है इस एरिया में मैं किस प्रकार का दुकान खोलूं तो ज्यादा चलेगा? वो प्रोडक्ट जो बुढ़ों के लिए होता है, जो अबव सेवेंटी ईयर्स, जैसे कि स्पेक्टिकल्स हो गया, <coughs> व्हील चेयर हो गया, उसके बाद वो डंडी हो गया, वो जो पकड़ कर चलते हैं बुढ़े लोग, साथ में धोती हो गया, या जो भी सेवेंटी इयर्स के ऊपर एज वाले, एज ग्रुप वाले जो भी चीज इस्तेमाल करते हैं उसका demand यहाँ पर ज्यादा होगा, ऑब्वियस सा बात है। Twenty, sorry, ten to seventy years वाले जो बच्चे हैं वो जनरली किस प्रकार का सामान यूज करते हैं? मोबाइल फोन हो गया, बाइक हो गया, साइकिल हो गया, स्कूटी हो गया, और नए नए वैरायटी का, और जो आजकल मार्केट में टेक्नोलॉजी रिलेटेड जो सामान चल रहे हैं वो लोग ये सामान यूज करते हैं। टेन इयर्स के बिलो वाले के लिए हम खिलौना बना सकते हैं, खिलौना प्रकार। तो अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन, पॉपुलेशन किस प्रकार का है हमें वो स्टडी करना जरूरी है। अगर मैं एक स्लम एरिया में किसी ब्रांड का स्टोर खोलूं तो ऑब्वियस सा बात है वो नहीं चलेगा, बिकॉज वो स्लम एरिया में कोई ऐसा इंसान है ही नहीं जो उस पर्टिकुलर ब्रांड का प्रोडक्ट यूज करता हो। लेकिन अगर मैं उस ब्रांड का, अ, शॉप किसी एक हाई प्रोफाइल सोसाइटी एरिया में खोलूं तो उस एरिया में उस प्रोडक्ट का, अ, demand ज़्यादा होगा। तो हम जब भी कोई बिजनेस करेंगे हमें size and composition of population का पता लगाना ज़रूरी है। साइज तो डिपेंड कर, वो तो हमें मिल जाएगा डेटा। साइज अगर ज़्यादा होगा तो demand ज़्यादा होगा, साइज कम होगा तो demand कम होगा। इंपॉर्टेंट है कॉम्पोजिशन ऑफ पॉपुलेशन, तुम जो प्रोडक्ट बेच रहे हो उसको कौन खरीदेगा और उस प्रकार के लोग उस एरिया में हैं या नहीं हैं, ये पता लगाना जरूरी है, जिसको हम बोलते हैं कॉम्पोजिशन ऑफ पॉपुलेशन। ठीक है, आ जाओ पढ़ते हैं फटाफट से साइज एंड कॉम्पोजिशन का point. Market demand for a commodity is affected by size of the population in the country. Increase in population raises the market demand while decrease in population reduces the market demand. Composition of population, composition मतलब किस प्रकार के लोग रहते हैं, ratio of males, females, children, number of old age people, ये सब हमारे demand को इंपैक्ट करता है। अगर एग्जाम्पल किसी एरिया में वुमेन लोग ज़्यादा हैं तो वुमेन लोग जो ज़्यादा सामान यूज़ करते हैं, जैसे कि साड़ी हो गया, मेकअप का सामान, लिपस्टिक हो गया, ये सारा प्रोडक्ट वो, वो एरिया में demand ज़्यादा होगा। तो according to composition of population हमारा प्रोडक्ट का demand निकल कर आएगा। बात समझ में आ गया। मार्केट demand का सबसे पहला point size and composition of population. पहला पॉइंट का मतलब है सिक्स्थ पॉइंट, क्योंकि पांच पॉइंट इंडिविजुअल demand का हमें पहले लिखना है, छठवां पॉइंट में लिखेंगे हम size and composition of population. Next आता है सातवां पॉइंट। सातवां पॉइंट क्या बोलता है? सीजन एंड वेदर। जिस प्रोडक्ट का सीजन है, जिस प्रोडक्ट का वेदर है, उसका demand ज्यादा होगा। जैसे बारिश के मौसम में अम्ब्रेला हो गया, रेनी कोट हो गया, इसका demand ऑटोमेटिकली ज्यादा होगा, चाहे तुम कितना भी price इंक्रीज कर दो, प्रोडक्ट तो बिकेगा ही बिकेगा मार्केट में। ठंडी के टाइम पे वुलन क्लॉथेस का demand, चाहे तुम price कितना भी इंक्रीज कर दो, मार्केट में उसका demand होगा ही होगा। तो सीजन एंड वेदर के अकॉर्डिंग हमारा demand डिपेंड करता है। The seasonal and weather conditions also affect the market demand for a commodity. For example, during winter, demand for woolen clothes and jacket increases. अब तुम बोलोगे गर्मी में मैं वुलन क्लॉथेस बेचूंगा, क्या बिकेगा? तुम वहां पर सौ रुपए में क्यों ना दो, फिर भी लोग नहीं खरीदेंगे क्योंकि उसका demand मार्केट में ऑब्वियसली उस टाइम पर नहीं होगा। ठीक है, आखिरी point, distribution of income, one of the most important point. ठीक है, आ जाओ डिटेल में समझेंगे थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन। ठीक है, देखो सॉरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। मैं दो सिचुएशन लेता हूं, तुम बताना मुझे कौन सा सिचुएशन बेटर है। इस पर्टिकुलर एरिया में चार लोग रहते हैं और इस एरिया में भी चार लोग रहते हैं। ठीक है, एक सिटी ए है, सिटी बी है, इसमें चार लोग, उसमें चार लोग। मिस्टर पहला जो आदमी है उसका इनकम है वन थाउजेंड, दूसरा जो आदमी है उसका इनकम है वन थाउजेंड, तीसरा जो आदमी है उसका इनकम है वन थाउजेंड। मंथली बात कर रहा हूँ। तीन लोग हजार हजार रुपए कमाते हैं और एक इंसान जो है।
nine lakh ninety seven thousand अकेला कमाता है। टोटल इनकम कितना हो गया यहाँ पर? टेन लैक्स का टोटल इनकम हो गया पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है। चार ही लोग हैं, मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूं, और यहाँ पर कुछ लोग बहुत गरीब हैं, मतलब ए वन टू थ्री तीनों गरीब हैं, हजार रुपए मंथली इनकम कमा रहे हैं, और ये एक्सट्रीमली रिच है, ये nine lakh ninety seven thousand अकेला कमा रहा है, ठीक है। वहीं पर सिटी बी है, ऑन एन एवरेज हर कोई ढाई लाख रुपए कमा रहा है। टोटल इनकम कितना हो गया? वही ढाई लाख, वही टेन लाख। अगर मैं सिटी ए को देखूं, सिटी बी को देखूं तो कोई डिफरेंस है? ओवरऑल देखूं तो नहीं, दोनों में टेन लाख का इनकम है, दोनों में सेम ही बात है। लेकिन अगर मैं डिटेल में जाऊं तो सिटी ए के अंदर तीन लोग गरीब हैं, एक एक्सट्रीमली अमीर है, और यहां पर हर कोई मिडिल क्लास है, हर कोई ढाई लाख रुपए महीने का कमा रहा है। बात समझ में आया? तो अगर मैं बिजनेस करने जा रहा हूं, मुझे मान लो एक शोरूम खोलना है बाइक का, जिसका एवरेज price होता है एक लाख रुपए के आसपास, ठीक है। मैं यहां पर एक शोरूम खोलना चाहता हूं, यहां पर एक शोरूम खोलना चाहता हूं, कौन सा बेटर डिसीजन है? कहां पर मेरे कितने कस्टमर होंगे? यहां पर बताओ मैं कितना यूनिट बेच पाऊंगा, मैक्सिमम कितना यूनिट बेच पाऊंगा? एक यूनिट, क्योंकि ये कितना खरीदेगा, एक ही तो खरीदेगा, एक से ज्यादा का तो रिक्वायरमेंट नहीं है। ये तो खरीद ही नहीं पाएगा, ये भी नहीं खरीद पाएगा, ये भी नहीं खरीद पाएगा, तो मैक्सिमम demand कितना होगा? वन यूनिट का। वहीं पर यहां पर अगर मैं बात करूं तो मैक्सिमम demand कितना होगा? फोर यूनिट का। ये एक खरीद सकता है, ये भी एक खरीद सकता है, ये भी एक खरीद सकता है, ये भी एक खरीद सकता है। तो पोटेंशियल कस्टमर कहां पर ज्यादा है? सिटी बी में। जब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम इक्वल होता है, ऑन एन एवरेज इक्वल, 100% तो इक्वल नहीं हो सकता, ऑन एन एवरेज इक्वल होता है, मतलब हर कोई मिडिल क्लास है, ना कोई बहुत ज्यादा रिच है ना कोई बहुत ज्यादा पुअर है, हर कोई मिडिल क्लास है। तो इस प्रकार के एरिया में demand ज्यादा होता है। देखो यहां पर चार यूनिट का demand आ रहा है। और जहां पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम अनइक्वल होता है, अनइवन होता है, कुछ लोग बहुत गरीब होते हैं और कुछ लोग बहुत अमीर होते हैं, तो इस प्रकार के एरिया में हमारा <coughs> जो demand <coughs> demand होता है वो बहुत कम होता है। बात समझ में आ गया? तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम क्या होना चाहिए sir? Distribution of income equal होना चाहिए। अगर इक्वल होगा तो हमारे गुड्स एंड सर्विसेज का demand ज्यादा आएगा, अगर अनइक्वल होगा तो गुड्स एंड सर्विसेज का demand नहीं आएगा। क्लियर है बात? सिंपल सा लॉजिक है। आ जाओ पढ़ लेते हैं, खत्म होगा हमारा topic. Distribution of income. If income in a country is equitably distributed, equitably distributed का मतलब इक्वली अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है।
Equitably distributed, then market demand for the commodity will be more. तो उस केस में मार्केट demand क्या होगा, ज्यादा होगा। However, if income distribution is uneven, अगर इनकम अनइवन डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब कुछ लोग बहुत अमीर हैं, कुछ लोग बहुत कमी, अ, क-, गरीब हैं, तो उस केस में वहाँ पर रिच और पुअर का गैप होगा, people are either very rich और वेरी पुअर, तो उस केस में then market demand will be at a lower level. Clear है बात? हम आज 3 पॉइंट पढ़े, size and composition of population, season and weather, और आखिरी पॉइंट था हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। पिछले क्लास में हम 5 पॉइंट पढ़े थे, टोटल मिलाकर होते हैं 8 पॉइंट, और यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है determinants Of Demand का टॉपिक। ठीक है, demand में अभी और बहुत सारे टॉपिक्स बाकी हैं, आज हम determinants Of Demand को कंप्लीट किए। क्लियर है बात? नेक्स्ट क्लास में हम नए टॉपिक को शुरू करेंगे। व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर से ज्वाइन करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल नंबर है, मोबाइल ऐप को जरूर से डाउनलोड कर लेना है, जिसमें बहुत सारा एक्स्ट्रा चीज हम तुम्हें प्रोवाइड करने वाले हैं। ठीक है, bye bye everyone and thank you.